ये जो आप लोग राधे राधे करते हैं ना, यही राधे राधे रहेगा सदा, लेकिन इस राधे की पावर बढ़ती जाएगी, इसकी मिठास बढ़ती जाएगी। अभी जो आप राधे कहते हैं, जितना सुख मिलता है वो बढ़ता जाएगा और अनंत मात्रा का हो जाएगा। भक्ति अमृत स्वरूपा च। नारद जी ने अपने भक्ति दर्शन में तीसरा भक्ति सूत्र बनाया कि भक्ति अमृत स्वरूपा है। क्या मतलब? साधन सिद्धि राम पग नेहू। साधन भी भक्ति, और साधन भक्ति ने दिया भक्ति, सिद्धा भक्ति। यानी भक्ति सदा रही, माया को मिटाया, भगवान से मिलाया, भगवान को दास बनाया और सदा बनी रही, मरी नहीं। भगवान को पाना ये भक्ति का फल नहीं है, माया को मिटाना ये भक्ति का फल नहीं है। भक्ति का फल है भक्ति। देखो, जब जब किसी भक्त को भगवान मिले, भगवान ने कहा वर मांगो, तो भक्त ने ये नहीं कहा आपका दर्शन ही तो हमें चाहिए था, वो मिल गया बस। ना, वो कहता है भक्ति से आप मिले, अब आपसे भक्ति चाहते हैं, आपको नहीं चाहते, भक्ति चाहते हैं। बड़ा चालाक है भक्त। वो कहता है भक्ति दे देंगे तो ये तो हमारी मुट्ठी में हो जाएंगे, इनको क्या मांगे। आप लोगों ने सत्यवान सावित्री का कथानक सुना होगा। जब सत्यवान को यमराज ले जाने लगा तो उसकी श्रीमती पीछे लग गई। यमराज ने कहा, भाई तुम क्यों आ रही हो पीछे? उन्होंने कहा, अरे भाई तुम हमारे पति को ले जा रहे हो तो मैं क्या करूंगी अकेले, हमको भी ले चलो। तो यमराज ने कहा, ये कानून नहीं है, भगवान का कानून है, सब अलग अलग मरेंगे, अलग अलग कर्म का फल भोगेंगे, फिर दोबारा वो माँ बाप बेटा स्त्री पति नहीं मिला करते। अब पता नहीं एक कुत्ता बने, एक गधा बने, एक आदमी बने, एक स्वर्ग में जाए। फैमिली में जो दस आदमी है वो दस फल पाएंगे मरने के बाद। ये तो यही मृत्युलोक में जब तक है तब तक अगर स्वार्थ न टकराया तो कुछ हिसाब बैठा रहेगा कुछ दिन, कुछ मात्रा में, पूरा पूरा नहीं। तो भक्ति का फल भक्ति, इसलिए फल रूपत्वात् एक सूत्र और बना दिया नारद जी ने। अमृत स्वरूपाच तीसरा सूत्र, और फल रूपत्वात् छब्बीसवां सूत्र। भक्ति का फल भक्ति, साधन सिद्धि राम पग नेहु। कितना सुंदर आधी लाइन में, साधन भी भक्ति, सिद्धि भी भक्ति। इसी को वेद व्यास ने भागवत में भी आधी लाइन में लिख दिया, भक्त्या संजातया भक्त्या बिभ्रत्युत पुलकाम तनुम। भक्ति से भक्ति मिलती है। ये भक्ति अमर है, सदा रहती है और सदा बढ़ती रहती है। प्रेम का स्वरूप बताया है नारद जी ने, गुण रहितम नंबर एक, कामना रहितम नंबर दो, प्रतिक्षणम वर्धमानम नंबर तीन, अविच्छिन्नम। नंबर चार, सूक्ष्मतरम। नंबर पांच, अनुभव रूपम। नंबर छह। ये छह गुण हैं भक्ति में, उसमें एक गुण है प्रतिक्षणम वर्धमानम, अनुदिन बढ़ई अनुग्रह तोरे। ये वर मांग रहा है, प्रतिक्षण बढ़ता जाता है चंद्रमा की तरह। प्रतिपदा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दशमी, एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी, पूर्णिमा आ गई चंद्रमा की। पाए या में पूनो नहीं, लेकिन प्रेम में पूर्णिमा नहीं आती। दोहे करे हुड़ा हुड़ी, बाडे मुख नाही मुड़ी। भक्त का प्रेम और भगवान का रस दोनों में होड़ होती है। भगवान ने अपने सौंदर्य का रस बढ़ा दिया तो भक्त का प्रेम उसके आगे बढ़ा दिया उसने, तो भगवान ने और बढ़ा दिया अपना रस, तो भक्त ने अपना प्रेम और बढ़ा दिया। ये समझाया नहीं जा सकता, आप लोगों की बुद्धि वहां नहीं जा सकती। ये तो महापुरुषों के जगत की बात है। आप इतना समझ लीजिए कि जो भक्ति आप साधना में कर रहे हैं, यही भक्ति सदा रहेगी, गोलोक में भी रहेगी। ये जो आप लोग राधे राधे करते हैं ना, यही राधे राधे रहेगा सदा, लेकिन इस राधे की पावर बढ़ती जाएगी, इसकी मिठास बढ़ती जाएगी। अभी जो आप राधे कहते हैं, जितना सुख मिलता है वो बढ़ता जाएगा और अनंत मात्रा का हो जाएगा। अभी भी आपको आ, सुख मिलने लगा है। आप बस में जा रहे हो, ट्रेन में जा रहे हो, और कोई बगल में बैठा कहे राधे, है? राधे बोला, ये तो बड़ा अच्छा आदमी है। क्यों जी, आप कहाँ रहते हैं?
राधे सुनते ही आपके रोम रोम में उसके प्रति श्रद्धा, आत्मीयता, रिस्पेक्ट पैदा हो गई। आप लोग कहां पहुंच गए? और जब पैदा हुए थे तो <laughs> कौन है राधा जानते भी नहीं थे। ये किसी टीचर ने मार मार के परिश्रम करके आप लोगों को यहां तक पहुंचा दिया। ऐसे ही जब आप बढ़ते जाएंगे और भगवत प्राप्ति हो जाएगी तो वो दिव्य प्रेम प्लस हो जाएगा इसी नाम में। तो वो रस क्या होगा, फिर वो प्रतिक्षणम वर्धमानम होगा। इसीलिए उसका स्वरूप नारद जी सरीखे भगवान के अवतार और रसिकों के आचार्य ने भी हाथ उठा दिए। ये छह बातें बताई तो, लेकिन फिर कह दिया अनिर्वचनीयम प्रेम स्वरूपम। प्रेम का स्वरूप बताया नहीं जा सकता। अरे संसारी प्रेम का स्वरूप बताया नहीं जा सकता तो <laughs> भगवत प्रेम का क्या बताया जाएगा। कोई किसी से पूछे, मम्मी से प्यार करते हो? आ, कैसा होता है वो प्यार? कैसा होता है? वो कैसा क्या होता है, रसगुल्ला है क्या? और रसगुल्ला भी है तो उसका प्यार रस बताया नहीं जा सकता। रसगुल्ला कैसा होता है? क्यों? मीठा होता है। ये मी और ठा कहने से कोई सुनने वाला समझ लेगा रसगुल्ले का जायका। अरे नहीं, उसको समझाएंगे तुमने गुड़ खाया है? नहीं। अरे कोई मीठी चीज खाई है? नहीं जी, मैं तो नीम का कीड़ा हूं, संसारी विषय में रहा हूं, मैं क्या जानूं आपके प्रेमानंद वगैरह। तो फिर तुम नहीं समझ सकते। हाथ उठा देगा। ये भक्तों ने जो भगवान के बारे में लिखा है, ये तो सब बचपना है, बचपना।
जैसे संसार में बचपना होता है ना, लोग कहते हैं ऐसे ही बचपना कर रहा है। क्यों? अरे बताओ, भगवान के मुख का वर्णन कर रहे हैं सारे संत, कमल के समान मुख है। कमल, कमल जड़ वस्तु, माया का बना हुआ, ये मुकाबला करेगा भगवान के मुख का। कमल के समान आंखें, कमल के समान हाथ, कमल के समान पैर। तो महापुरुष कहते हैं भाई मैं कैसे समझाऊं, अलौकिक चीज तो कोई संसार में है ही नहीं कि तुमको बता दूं कि वो सामान जो है ना बादल के रंग के हैं, श्याम सुंदर बादल के रंग के हैं। बादल तो हम रोज देखते हैं, हमको तो कोई आकर्षण नहीं होता। नीले कमल के वो भी देखते रहते हैं। तो जितने एग्जाम्पल ये मटेरियल सामान से भगवान के विषय में दी जाती है, ये सब छिछोरापन है। यानी समझाने के लिए और कुछ है ही नहीं महापुरुष के पास, क्या करे? अगर सही बात करे तो यही बोलेगा अनिर्वचनीयम, अनिर्वचनीयम, बताया नहीं जा सकता, बताया नहीं जा सकता। तुलसीदास ने बड़ा सुंदर एक लाइन लिखा है, तमाम संतों ने उसको दोहराया है। गिरा अनयन नयन बिनु बानी। जिन आंखों ने भगवान राम को देखा है उसके जबान नहीं है, तो अनुभव किया है उसने। और जिसको बयान करना है वो रसना है, वो तो देखती नहीं, तो निरूपण नहीं हो सकता। अस्तु भक्ति अमर है और सब मर जाते हैं।